नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Railway Ki Pathshala पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको step by step RRB technician भर्ती 2024 का फॉर्म ऑनलाइन करके दिखाएंगे और इसमें आपको क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं उनका भी जवाब देंगे। और यहाँ पर देखिए बहुत सारे कैंडिडेट हैं यहाँ पर इस बात को लेकर कंफ्यूज है, टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड जो है क्या उनका अलग-अलग फॉर्म भरना होगा क्या। तो आज की इस वीडियो देखने के बाद आपके जो भी डाउट्स हैं क्लियर हो जाएंगे। पूरा यहाँ पर बेसिक से मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताने वाला हूँ किस प्रकार से आपको फॉर्म भरना रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर ली है जहाँ से आप फॉर्म फिल कर सकते हो। ध्यान रखना वेबसाइट ये है R R B apply dot G O V dot I N, ठीक है। डायरेक्ट भी वीडियो डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक अप्लाई का सेक्शन दिखाई देगा। ध्यान रखना जैसे आप अप्लाई के सेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे दो ऑप्शन आएंगे, एक आएगा क्रिएट एन अकाउंट, एक है whole already have an account. तो यहाँ पर देखिए ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ए एल पी का फॉर्म भरा था, आर आर बी ए एल पी का, असिस्टेंट लोको पायलट का, तो उनको दोबारा से अकाउंट क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, वो directly already have an account पे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन ऐसे कैंडिडेट जो, जो जिन्होंने ए एल पी का फॉर्म नहीं भरा है, सिर्फ टेक्नीशियन का फॉर्म भरे हैं, तो उन्हें क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने लिखा भी है, ओके।
तो जिन्होंने पहले ही रजिस्ट्रेशन कर रखा है वो इस पार्ट को मिस कर सकते हैं। मैं आपको अब बताने वाला हूं अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो किस प्रकार से आपको रजिस्ट्रेशन करना रहेगा।
अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको आपकी बेसिक डिटेल यहाँ पर मांगी जाएगी, जैसे आपका पूरा नाम, ठीक है, जैसे मेरा नाम खेमराज सैनी है, मैं खेमराज सैनी दोनों जगह डाल दूंगा। यहाँ पर एक ऑप्शन है, क्या आपने आपका नाम चेंज किया है, अगर नहीं तो नो के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपने नाम चेंज किया है तो यस के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा और क्लिक करेंगे तो आपको एक सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालनी है, जो आप इस कैलेंडर पे क्लिक करके डाल सकते हैं। हर चीज़ आपको दो बार डालनी रहेगी, ठीक है, ताकि आपसे कोई गलती नहीं हो फॉर्म भरते टाइम पे। यहाँ पे आपको जेंडर आपका डालना है, मेल फीमेल या जो भी आप हैं ट्रांसजेंडर, वो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आपके फादर का नाम डालना है, ध्यान रखना है आपका जो नेम डालेंगे, फादर का नेम डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। ये तीनों चीज़ें यहाँ पर आपकी जो टेंथ की मार्कशीट है यानी कि मैट्रिकुलेशन, उसके आधार पर होनी चाहिए। भले ही आपके आधार कार्ड या बाकी डॉक्यूमेंट में कुछ भी हो, लेकिन आपको यहाँ पर जो डिटेल डालनी है आपकी टेंथ की मार्कशीट यानी कि मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट के आधार पर डालनी रहेगी। यहाँ पर आपको आपकी मदर का नाम डालना है दो बार और यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है। जैसे आप आधार नंबर डालेंगे और यहाँ पर वेरीफाई यूजिंग आधार आएगा तो यहाँ पर आपका ऑलरेडी जो आधार में नाम है वो आ जाएगा और आपकी डेट ऑफ बर्थ भी आ जाएगी, तो आपको उसके ऊपर चेक बॉक्स करके और नेक्स्ट करना रहेगा।
उसके बाद यहाँ पर देखिए आपसे आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर मांगा जाएगा और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको खुद का ईमेल और खुद का मोबाइल नंबर डालना रहेगा ताकि भविष्य में रेलवे कोई भी अपडेट दे ज्वाइनिंग के संबंधित, एग्जाम से संबंधित, तो वो आपसे मिस नहीं हो। इसके बाद आपको जो है पासवर्ड के पासवर्ड यहाँ पर फिल करना होगा। पासवर्ड जो है आप कुछ इस प्रकार का फिल कर सकते हैं, जैसे मेरा नाम खेमराज है तो मैं कुछ इस प्रकार का रख सकता हूँ, जैसे कि खेमराज एट द रेट दो हज़ार चौबीस या ऐसा कुछ लिख सकते हैं, मतलब जिसमें इंग्लिश भी आ जाए, न्यूमेरिक भी आ जाए और स्पेशल कैरेक्टर भी आ जाए। यहाँ पर ये कैप्चा जो लिखा हुआ है इसको भरना है और क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। हम ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट कर चुके हैं इसलिए हम डायरेक्ट जो है लॉगिन के ऊपर क्लिक करते हैं। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के लिए अभी जो आपने मोबाइल और ईमेल दिया था वो डालना है और पासवर्ड अभी जो आपने सेट किए हैं वो डालने हैं और कैप्चा कोड ये डालना है और इसके ऊपर लॉगिन करना है। चलिए ये सारी चीज़ें मैं फिल कर लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैंने ऑलरेडी अकाउंट बनाया हुआ था तो मैंने यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो जैसे आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले जनरल इंस्ट्रक्शन यहाँ पर शो होंगे, है ना, कि आपके कुछ महत्वपूर्ण इंस्ट्रक्शन आपको दिए गए हैं वो शो होंगे। इसके बाद जो है एक ऑप्शन आएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन का। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर करंटली कौन-कौन से जो फॉर्म इस समय चल रहे हैं और ऑनगोइंग है उनके बारे में आपको बताया जाएगा। तो देखिए दो अलग-अलग फॉर्म है जो आपको एक साथ भरने होंगे। एक आपका टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट सिग्नल का है, यानी कि ये 2800 पे ग्रेड लेवल 5 का रहेगा, है ना। और ये जो दूसरा है दोस्तों वो है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड और ये 1900 पे ग्रेड यानी कि लेवल 2 का है, ठीक है। तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। अब देखिए दोनों जोन है, दोनों में आप अलग-अलग आरआरबी से फॉर्म फिल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो पहले हम जो है टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट जो है इस वाले को जो है नहीं भरेंगे, क्योंकि टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट में आपको दिक्कत इतनी नहीं आने वाली है। टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट में आपको जो पोस्ट प्रायोरिटी भी नहीं डाली रहेगी, लेकिन जो ये आईटीआई वाले जो कैंडिडेट हैं इसमें पीसीएम भी शामिल है, आईटीआई की बहुत सारी पोस्ट भी शामिल है, इसलिए हम ये वाला फॉर्म आपके सामने आपको भर के दिखाएंगे ताकि जो भी प्रॉब्लम होंगी, पोस्ट प्रीफरेंस किस प्रकार से डालनी है, तो वो सारी चीज़ें हमको बेटर तरीके से समझ जाएंगी। तो यहाँ पर आपसे पूछा है कि आप कौन सी आरआरबी से फॉर्म भरना चाहते हैं, तो हम आरआरबी अजमेर से ही जो है फॉर्म यहाँ पर डालना चाहेंगे और ये चेक बॉक्स है, इसके ऊपर क्लिक करना है और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर बता रखा है कि this data is fetched from your previous save data, check all the detail to proceed further. देखिए हमने जो पहले फॉर्म भरा था आरआरबी एएलपी का, तो वहाँ से हमारी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिक ही यहाँ पर आ जाती है। तो आपको एक बार चेक कर लेना है कि वो जानकारी सही है क्या। तो यहाँ पर देखिए 5 चरणों में आपका फॉर्म भरा जाएगा। पहला यहाँ पर पर्सनल डिटेल, यानी कि आपकी जो पर्सनल चीज़ें हैं उनके बारे में पूछा जाएगा। फिर आपकी कुछ अदर डिटेल्स, फिर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, कौन-कौन सी आपने एजुकेशन कर रखी है उसके बारे में, फिर आपको जो है प्रोफाइल फ़ोटो और सिग्नेचर, और लास्ट में आपसे प्रीफरेंस मांगा जाएगा। तो सब के बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो पर्सनल डिटेल है, उसमें आपका नाम वगैरह है, ये सारी चीज़ें आएंगी। तो यहाँ पर देखिए जब हमने रजिस्ट्रेशन किया था तब बहुत सारी डिटेल यहाँ पर डाली थी, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ चुकी है। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर नेशनलिटी आ चुकी है, डेट ऑफ बर्थ आ चुकी है, उस हिसाब से आपकी एज भी कैलकुलेट कर दी है, आपका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, मे आपका gender, email ID, mobile number ये आ चुका है। ये आपको भरना रहेगा, अगर नहीं आ रहा है पहली बार तो आपको भरना रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नीचे का ऑप्शन है मैरिटल स्टेटस, यानी कि आप वैवाहिक किस प्रकार का स्टेटस है। तो यहाँ पर अगर आप मैरिड है तो मैरिड, अनमैरिड है तो अनमैरिड कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। रिलीजन आपसे पूछा गया है, धर्म आपका, तो यहाँ पर देखिए जो भी आप हैं, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्धिस्ट, वो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो हम हिंदू के ऊपर क्लिक करते हैं। इसके बाद यह है कि choice of language of examination, जो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों 15 भाषाओं में आपका एग्जाम होने वाला है, जिसमें इंग्लिश और अन्य भाषाएं भी शामिल है। अब इसमें होगा क्या, मान लीजिए मेरे को हिंदी आती है और मैं हिंदी में पेपर देना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं हिंदी यहाँ पर चूज़ करूँगा। अगर मैंने हिंदी चूज़ करी है तो इससे क्या होगा, मेरा जो पेपर आने वाला है ना वो दोस्तों इंग्लिश में तो बाय डिफ़ॉल्ट आएगा ही आएगा, तो हिंदी में भी मेरा जो पेपर है यहाँ पर आएगा। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर मेरा खुलेगा सीबीटी का। अगर आप दूसरी लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं, मान लीजिए आपको गुजराती आती है, आप गुजरात ले सकते हैं, आपको जो भी आती है उनमें सेलेक्ट कर सकते हैं। तो गुजराती किया तो गुजराती करने से क्या होगा कि भाई इंग्लिश में तो पेपर आएगा ही आएगा, गुजराती में भी पेपर यहाँ पर खुलेगा। तो I hope आप समझ गए होंगे। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है permanent visible marks of identification, यानी कि आपको आइडेंटिफिकेशन के लिए मार्क्स देने हैं, यानी कि आपका शरीर पे कोई चोट का निशान हो, उस प्रकार का कोई ऐसा निशान बताना है जिससे आपको पहचाना जा सके एग्जाम में कि भाई आप वही कैंडिडेट हो। तो आपका कोई चोट का निशान है परमानेंट जो हटाया नहीं जा सके, तो वही आपको देना है। मतलब आपके शरीर में ऐसा कोई भी निशान, जो भी चोट लग गई हो ऐसा कुछ, वो आप लिख सकते हैं और जिसे बदल नहीं सके। परमानेंट जो है ना, परमानेंट का मतलब है कि जिसको हम बदल नहीं सके, सेम रहे, तो वो चीज़ आपको डालें। तो कहीं भी आपके शरीर में कोई चोट का निशान तो होगा ही होगा कहीं ना कहीं, तो वो आप जो है यहाँ पर डाल दीजिएगा। चलिए मैं डाल देता हूँ। तो ये हमने डाल दिया है हमारा जो कट जो भी मार्क्स था, विजिबल मार्क्स वो। इसके बाद आपसे एक कम्युनिटी पूछा जाएगा। यहाँ पे आप आएंगे कम्युनिटी पे, तो कम्युनिटी पे आपसे पूछा जाएगा आप किस कैटेगरी से हैं, आप यूआर से हैं, अनरिजर्व हैं, एससी, एसटी, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस हैं। तो देखिए हम ओबीसी से बिलोंग करते हैं, हम ओबीसी के ऊपर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है do you come under OBC non creamy layer. तो मैं आपको ये क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर जो है इसका पहले क्लियर कर देता हूँ। देखिए क्रीमी लेयर का मतलब ये होता है कि आपका जो है सालाना आय 8 लाख से ऊपर है। अगर 8 लाख से ऊपर आपकी इनकम है एक साल की, तो आप आते हैं क्रीमी लेयर में, यानी कि आपको आरक्षण का बेनिफिट नहीं मिलता, आप यूआर यानी कि जनरल ही कंसिडर किए जाएंगे। दूसरा, अगर आपकी सालाना आय 8 लाख से कम है, ठीक है,
आठ लाख से कम है तो आप आते हैं नॉन क्रीमीलेयर एनसीएल में और आपको आरक्षण का बेनिफिट मिलता है। तो यहाँ पर आपसे पूछ रहा है do you come under OBC non creamy layer, क्या आप ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर में आते हैं? तो अगर आपकी आठ लाख से कम की इनकम है तो बिल्कुल आपको यस करना पड़ेगा। फिर आपसे यहाँ पर एक सर्टिफिकेट नंबर मांगेगा और इश्यूइंग अथॉरिटी मांगेगा, तो इस चीज़ को आपको भरना है। इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि ओबीसी वाले अपना जो सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर बना के पहले ही तैयार रखें। तो यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट नंबर डालना है, कब इश्यू किया गया था वो डेट डालनी है और इश्यूइंग अथॉरिटी कौन है। तो इश्यूइंग अथॉरिटी नॉर्मली जो होता है सब डिविजनल ऑफिस यहाँ पर होता है, तो आप यहाँ पर उसको देख सकते हैं। सब डिविजनल ऑफिस जो है यहाँ पर देखेंगे, sub divisional officer of area with candidate and और his family reside. तो ये जो है इनमें से आप कोई सा भी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपके पास है डिटेल डाल दीजिएगा, अगर आप बिलोंग नहीं करते हैं तो आप नो भी कर सकते हैं, आपसे डिटेल नहीं मांगेगा, लेकिन आपको आरक्षण का बेनिफिट नहीं मिलेगा। फिर आपको जो है नीचे आना है और आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर देखिए आपसे आपका स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पर एड्रेस पूछा जाएगा, तो उस एड्रेस को आपको डाल देना रहेगा। एड्रेस डालने के बाद आपको जो है नेक्स्ट के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। नेक्स्ट के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पर्सनल डिटेल वाला सेक्शन है, यहाँ पर जो है कंप्लीट हो चुका है। अब हम जो है दूसरे स्टेप पे आप आगे बढ़ते हैं। दूसरा स्टेप जो है वो है हमारा अदर डिटेल का। तो हम जो है अदर डिटेल वाले सेक्शन पे ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर पूछ रहा है क्या आप एक एक्स सर्विसमैन हो, क्या आप डिफेंस वगैरह में पहले काम किए हुए हो? तो हम करेंगे नहीं, हम तो नहीं किए हुए। इसके बाद पूछ रहा है are you a person with benchmark disability, क्या आप दिव्यांग या विकलांग कैंडिडेट हो? तो अगर आप हैं तो यस कर देना। यस करोगे तो आपसे जो है डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे आपका विकलांग का। तो हम नहीं है तो हम नो के ऊपर क्लिक कर देते हैं। आगे पूछ रहा है economically backward classes EBC detail, यानी कि अगर आप ईबीसी है क्या, ईबीसी का मतलब क्या होता है, ऐसे कैंडिडेट जो एससी, एसटी, ओबीसी या ये तीनों कैटेगरी में आते हैं, लेकिन इनके साल की जो इनका इनमें नहीं आते हैं, मतलब ऐसे कैंडिडेट जो एससी, एसटी, ओबीसी इनमें नहीं आते हों और इनके परिवार की वार्षिक जो आय है पचास हज़ार से कम हो, वही दोस्तों यहाँ पर ईबीसी में आते हैं। बाकी जो है गलती से ईबीसी के ऊपर क्लिक मत कर देना, क्योंकि यहाँ पर फीस आपकी पाँच सौ की जगह ढाई सौ लगेगी, लेकिन बाद में आपको एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा ईबीसी का। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा आप इस नो के ऊपर ही क्लिक करना। आगे यहाँ पर पूछ रहा है क्या आप एक रेलवे के आ, पहले ही सर्विंग एम्प्लॉय हो? तो देखिए अगर आप रेलवे में पहले ही जॉब कर रहे हो तो आपको यहाँ पर यस करना पड़ेगा। अब जैसे यस करेंगे तो यहाँ पर पूछेगा आपका कंट्रोलिंग ऑफिसर से आपने एनओसी ली है क्या? एनओसी का मतलब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। इसका मतलब होता है कि आपका जो एम्प्लॉयर है जहाँ पे आप जॉब कर रहे हो वो आपको अलाउ कर रहा है कि आप टेक्नीशियन में अगर जो टेक्नीशियन में अगर आप जो है एग्ज़ाम क्रैक कर लिए तो आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, तो उनको कोई प्रॉब्लम थोड़ी है टेक्नीशियन ज्वाइन करने से, तो आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। तो यहाँ पर बोला है have you applied for NOC, क्या आपने एनओसी के लिए अप्लाई कर दिया है, तो अगर कर दिया है तो यस, नहीं तो नो, ठीक है। तो यहाँ पर बता रखा है कि अगर आप नो के ऊपर क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर आ रहा है कि आपको डीवी टाइम पे एनओसी लाना कंपलसरी है, ठीक है। तो हमने यस कर दिया। तो यहाँ पर कैटेगरी पूछ रहा है कि आप किस में है, तो हम जो है अभी अर्थवाइल ग्रुप डी में है तो ग्रुप डी के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपकी जो पोस्टिंग है वो कहाँ पे है तो उस स्टेशन का नाम डाल देंगे, वर्कशॉप का नाम डाल देंगे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर पूछ रहा है जोन, तो जोन या यूनिट का आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है जोन आपके सारे के सारे आ जाएंगे। तो फिलहाल जो है हम जिस भी जोन में है वो हम डाल देते हैं। इसके बाद यहाँ पर रेलवे का एक एम्प्लॉय नंबर होता है, एम्प्लॉय आईडी होता है, वो आपको डालना पड़ेगा। कब आपकी ज्वाइनिंग हुई है वो यहाँ पर डालना रहेगा। तो जो भी कैंडिडेट अगर रेलवे में जॉब नहीं करते हैं वो नो के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपसे कुछ नहीं मांगेगा, ठीक है। आगे और पूछ रहा है करंट एम्प्लॉयमेंट डिटेल, यानी कि आप करंटली कहाँ पर जॉब करते हैं। तो यहाँ पर आप पूछेगा कि आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, पीएसयू में काम करते हैं। अगर नहीं करते तो not applicable के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप बोलेंगे कि हम पहले ही जॉब करते हैं तो वही है कि एनओसी आपको लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो है हम नो के ऊपर क्लिक कर देते हैं आपके लिए, क्योंकि आप मुझे नहीं लगता कि मैक्सिमम कैंडिडेट है जॉब करते होंगे। आगे यहाँ पर पूछा है are you are you completed, एक नीचे आ जाते हैं वापस। आपसे पूछा है कि आपने क्या रेलवे में अप्रेंटिस कर रखी है। अप्रेंटिस एक रेलवे में कोर्स होता है जिसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। एक साल का आपको लेना पड़ता है, जिससे क्या होता है ग्रुप डी के अंदर आपको जो है बीस परसेंट सीटों पर रिजर्वेशन मिलता है। यहाँ पर आपको रिजर्वेशन का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो अगर आपने रेलवे में अप्रेंटिस किया है, अप्रेंटिस की भर्ती आती है अलग से, तो आपको यस करना है, अदरवाइज आपको नो के ऊपर क्लिक करना रहेगा। आगे यहाँ पर जो आपसे बैंक डिटेल यहाँ पर मांगा गया है, अब देखिए बैंक डिटेल क्यों जरूरी है। तो दोस्तों बैंक डिटेल जो है आप देखिए आपका जो अभी पाँच सौ रुपये या ढाई सौ रुपये लिए जा रहे हैं, जो यहाँ पर नॉर्मल कैंडिडेट है जैसे ओबीसी है, यूआर है, तो उनसे दोस्तों यहाँ पर पाँच सौ रुपये फीस ली जा रही है। S C S T female transgender से ढाई सौ रुपये यहाँ पर लिए जा रहे हैं। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पर सीबीटी एग्जाम में प्रेजेंट होंगे तो ओबीसी और यूआर वालों के चार सौ रुपये रिफंड कर दिए जाएंगे <clears throat> और S C S T female transgender के ढाई सौ के ढाई सौ रुपये रिफंड कर दिए जाएंगे। तो वो कहाँ पे आएंगे, वो आएंगे आपके बैंक डिटेल जो यहाँ पर ये डालेंगे। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अगर आप साइबर कैफे से फॉर्म भरवाने जाते हैं तो ध्यान रखना है कि आपको खुद का बैंक डिटेल डालना है, अदरवाइज जो रिफंड आने वाला है उनके अकाउंट में आ जाएगा। तो चलिए ये सारी डिटेल यहाँ पर फिल कर देते हैं और फिर आपके सामने नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो हमने ये डिटेल भर दी है, अभी हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर हमारा दूसरा जो पोर्शन था वो भी यहाँ पर क्लियर हो चुका है। अभी हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर आ चुके हैं। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको यहाँ पर देखिए जो है सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर सारी डालनी रहेगी। तो पहला जो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया एसेंशियल, तो आपका टेंथ जो है आपको मिनिमम डालना ही पड़ेगा। टेंथ के बाद ही आप सारे यहाँ पर करते हैं। तो आपको देखिए स्टेट यहाँ पर डालना रहेगा। तो जैसे हम डाल देते हैं राजस्थान डाल देते हैं। फिर इसके बाद डिस्ट्रिक्ट आपसे पूछ रहा है, डिस्ट्रिक्ट हम डाल देते हैं। उसके बाद बोर्ड आपसे पूछ रहा है, ठीक है, तो बोर्ड हम डाल देते हैं। डेट ऑफ ये पासिंग ये हम आपके लिए डाल देते हैं फटाफट। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है। देखिए एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपसे पूछ रहा है। एसेंशियल का मतलब होता है कि मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ। तो शुरुआत में आपको यहाँ पर कुछ भी लिखा नहीं आएगा क्वालिफिकेशन में, सिर्फ आपसे रोल नंबर, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट ये पूछेगा, तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपने गलत डाल दिया, आप ये जो पेन मार्क क्लिक है इसके ऊपर क्लिक करेंगे, दोबारा एडिट कर सकते हैं, या फिर इसको डिलीट वाला सेक्शन पर डिलीट करके दोबारा से पूरा भी भर सकते हैं। ठीक है, टेंथ तो हमने भर दिया है। टेंथ के बाद जो है और क्वालिफिकेशन हम डालते हैं। तो उसके लिए दोस्तों हमको यहाँ पर जो है ये क्वालिफिकेशन है इसके ऊपर क्लिक करना रहेगा, और यहाँ पर जो है तो यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन पे आप आएंगे तो यहाँ पर एन ए सी, I T I और टेन प्लस टू। एन ए सी का मतलब होता है कि नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट, और I T I तो आप जानते ही हैं, और टेन प्लस टू आप जानते ही हैं। तो तीन प्रकार की एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप जो है टेक्नीशियन ग्रेड थ्री में भर सकते हैं। तो हम जो है एक बार सभी डाल के देख लेते हैं, क्योंकि टेन प्लस टू हमने किया हुआ है, तो एक बार हम टेन प्लस टू है वो यहाँ पर डाल देते हैं और आपके सामने ये सारी चीज़ें फिल करते हैं। डिसिप्लिन मतलब आपने जो किससे किया है टेन प्लस टू, तो आपको पता है कि फिजिक्स और मैथ वाले अप्लाई कर सकते हैं, और किस स्टेट से किया है वो आपको डालना रहेगा, तो वो हम डाल देते हैं। उसके बाद किस डिस्ट्रिक्ट से किया है वो भी हम डाल देते हैं, और फिर आपका कौन सा बोर्ड था और कब आप पास हुए वो डालेंगे। ठीक है, तो ये डाल देते हैं। तो हमने दो एजुकेशन क्वालिफिकेशन डाल दिए हैं, और भी अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। ठीक है, डेट ऑफ पासिंग को लेकर अगर आपका कंफ्यूजन है तो आपकी जो मार्कशीट है उसके पीछे आपको डेट यहाँ पर मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको फिल कर सकते हैं। फिलहाल मैं आपको जो है ऐसे ही बता रहा हूँ। यहाँ पर चलिए हमने मान लीजिए आईटीआई भी कर रखी है तो आईटीआई का भी ट्रेड हम डाल देते हैं। तो ट्रेड जो है <clears throat> मान लीजिए हमने फिटर कर रखा है तो फिटर हमने क्लिक किया, आ, या हम मान लेते हैं कि हमने फिटर की जगह फिटर नहीं, हमने मान लीजिए इलेक्ट्रीशियन किया हुआ है तो हम इलेक्ट्रीशियन के ऊपर क्लिक करते हैं। स्टेट जो है अगेन हम डाल देते हैं ये सारी चीज़ें, और फिर आपके सामने फटाफट क्लिक करके जो आपको बताते हैं। और यहाँ से देखिए आपसे पूछेगा सर्टिफिकेट इश्यूइंग बाई, तो यहाँ पर देखेंगे आपकी मार्कशीट पर लिखा होगा एनसीवीटी है फिर एससीवीटी है, और सर्टिफिकेट का टाइप पूछा है तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा, आपके लिखा होगा कि नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट है या फिर स्टेट वाला, और आपको जो है ऐड के ऊपर क्लिक करना रहेगा। तो हमने यह तीन यहाँ पर ट्रेड डाल दिया है, एक मेट्रिकुलेशन वाला डाल दी है, टेन प्लस टू भी डाल दिया है और I T I भी डाल दी है। हो सकता है कि तीनों हो आपके पास, हो सकता है एक ही हो, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने अनुसार जो है। ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट के ऊपर, और फिर जो है हम यहाँ पर आपको और चीज़ यहाँ पर दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया फोटो और सिग्नेचर, ध्यान रखना फोटो और सिग्नेचर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर्म भरते टाइम पे, इन्हीं की वजह से आपका जो है फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट होता है। हम ऑलरेडी वीडियो में आपको बता चुके हैं, फोटो एक ऐसा होना चाहिए जो 35 M M into forty five M M को होना चाहिए, यानी कि पिक्सल में आप देखेंगे तीन सौ बीस इंटू दो सौ चालीस का होना चाहिए। इसकी जो साइज है वो तीस के बी से सत्तर के बी के बीच होनी चाहिए। सेल्फी वगैरह नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मोबाइल से फ़ोटो खींची हुई नहीं होनी चाहिए, डार्क नहीं होनी चाहिए, और जो है चश्मा वगैरह आप यूज़ कर रहे हैं तो ट्रांसपेरेंट वाला होना चाहिए, कैप वगैरह नहीं होनी चाहिए, चेहरा आपका क्लियर यहाँ पर दिखना चाहिए, किसी चीज़ से ढका हुआ नहीं हो, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो चलिए हम यहाँ पर एक फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इस प्रकार का फ़ोटो आप लगा सकते हैं। हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप वाइट बैकग्राउंड में अगर आपके पास कोई फ़ोटो हो तो उसे ही अपलोड करें, ठीक है। और साइन हमने अपलोड कर दिया गया है। अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। अब ये हमारी सारी प्रोसेस लगभग हो चुकी है। अब हमें सिर्फ पोस्ट प्रीफरेंस यहाँ पर डालना रहेगा। यहाँ पर देखिए अभी हमको दिखा रहा है कि आपने आरआरबी अजमेर से अप्लाई किया है। अगर आपका जोन यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए आरआरबी अजमेर से जो भी पोस्ट है और जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन हमारे पास है उस हिसाब से हमारे पास यहाँ पर आ चुका है कि कौन-कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक ट्रैक मशीन की पोस्ट आ चुकी है एन डब्ल्यू आर में, एक डब्ल्यू सी आर में आ चुकी है, एक एन डब्ल्यू आर में टेक्नीशियन एस एन टी की है, एक डब्ल्यू सी आर में एस एन टी की है, एक आपके डब्ल्यू सी आर में इलेक्ट्रिकल टी आर एस की है और एक आपके डब्ल्यू सी आर के अंदर इलेक्ट्रिकल की है। तो यहाँ पर हम जो भी पोस्ट चाहते हैं अपने अनुसार कि अगर हमारा सिलेक्शन हो जाए और सीधी सी बात आप उसी के लिए फॉर्म भर रहे हो और प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको कौन सी पोस्ट आपकी चॉइस है कि कौन सी पोस्ट आपको मिले। तो देखिए हम चाहते हैं कि हमको इन पोस्ट जो है उनमें से एस एन टी वाली जो है सबसे पहले मिले। <clears throat> ये सबका अलग-अलग है, ठीक है। मैं सिर्फ अपने अनुसार भर रहा हूँ, आप जो है अपने अनुसार भर लीजिएगा। क्योंकि हम एन डब्ल्यू आर में है तो आप पहले क्लिक करेंगे कि एन डब्ल्यू आर की एस एन टी वाली हमको मिल जाए। फिर हम चाहेंगे कि एस एन टी की जो पोस्ट है वो हमको जो है मिल जाए डब्ल्यू सी आर की, तो इसके ऊपर क्लिक करते हैं। इधर से ऑटोमेटिकली कम होती जाएंगे। फिर हम चाहते हैं कि एन डब्ल्यू आर में ट्रैक मशीन की जो है वो हमको मिल जाए और फिर डब्ल्यू सी आर की है तो हम जो है इनके ऊपर कोई से भी क्लिक कर देंगे, ठीक है। आप जो है अपने अनुसार पोस्ट प्रीफरेंस देख सकते हैं, आपका मेडिकल स्टैंडर्ड क्या है उसके अनुसार थोड़ा देख लीजिएगा। बस कुछ नहीं करना इसके बाद इसके ऊपर चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना ही रहेगा। यहाँ पर एक चेक बॉक्स आएगा, यहाँ पर आपको प्लेस पूछा जाएगा, तो जो भी प्लेस है वो आप डाल दें जहाँ से आप फॉर्म डाल रहे हो, ठीक है। तो ये हमने भर दिया है। प्रीव्यू एप्लीकेशन आएगा तो यहाँ पर देखिए ये आपका फॉर्म है उसका प्रीव्यू आपको दिखा रहा है, ठीक है। एक बार आप चेक कर लीजिएगा आपने जो फॉर्म भरा है उसमें कोई गलती तो नहीं है, और उसको चेक कर लीजिएगा। अगर आपको चाहिए कि आप इसमें चेंज करना चाहते हैं तो आप इसमें चेंज कर सकते हैं। अगर आपने पेमेंट कर दिया उसके बाद आप चेंज करेंगे तो ढाई सौ रुपये अलग से चार्ज करेगा। तो एक बार जो है पूरे फॉर्म को अच्छे से चेक कर लीजिएगा। तो हमने चेक कर लिया है, हमें कोई परिवर्तन नहीं चाहिए, तो I have recheck के ऊपर क्लिक करके सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर पूछ रहा है कि आप एक बार अच्छे से फिर चेक कर लीजिएगा, अगर आप अगर आप इसके बाद चेंज करना चाहते हैं तो आपको जो है करेक्शन के लिए पैसे देने पड़ेंगे। तो हम सबमिट के ऊपर क्लिक कर देते हैं कि हमें कोई चेंज नहीं चाहिए।
अब यहाँ पर देखिए ये आ चुका है फीस के लिए, पाँच सौ रुपये फीस हमारी लगेगी। यहाँ पर राइट साइड डिटेल हमारी दिखा रहा है, पेमेंट डिटेल्स किसके लिए पेमेंट आपका कटेगा, तो हम जो है पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना रहेगा, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना रहेगा। इसके बाद जो आपसे पूछेगा आप जो है पेमेंट कहाँ से जो है आप लेना चाहते हैं, पेमेंट कहाँ से जमा करना चाहते हैं, तो यहाँ पर देखिए डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन है, ठीक है। इसके अलावा इंटरनेट बैंकिंग है और यूपीआई है। तो यूपीआई सबसे अच्छा है, तो हम यूपीआई के ऊपर क्लिक करेंगे। यूपीआई में दो तरीके हैं, चाहे तो आप दोस्तों यहाँ पर आपकी जो फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम की जो भी यूपीआई आईडी है वो यहाँ पर डाल सकते हैं, या यहाँ पर एक क्यूआर कोड आएगा तो क्यूआर कोड को भी आप दोस्तों पेमेंट कर सकते हैं। क्यूआर कोड पेमेंट कैसे करना है, यूपीआई क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करना है, इसके ऊपर पे के ऊपर जाना है, तो यहाँ पर आपका ये क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, इस क्यूआर कोड का स्क्रीनशॉट ले लेना है। अगर आपके पास एक ही फ़ोन है तो स्क्रीनशॉट लेके आपकी जो फ़ोन पे गूगल पे है वहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन करने का ऑप्शन है, वहाँ पर जाइए, इस क्यूआर कोड को गैलरी में से स्कैन कर सकते हैं, या दूसरा कोई दोस्त है उसको क्यूआर कोड भेज दीजिएगा, वहाँ से इसको स्कैन करके और पेमेंट आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर जो है आप जो है अगर यूपीआई से करेंगे तो एंटर यूपीआई आईडी मांगेंगे, यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी डालनी रहेगी और इसके बाद जो है आप यूपीआई आईडी वैलिडेट करके और आपके पास रिक्वेस्ट आ जाएगा। जैसे हम यहाँ पर डाल देते हैं, हमारा जो यूपीआई आईडी हमने डाल दिया है और वैलिडेट करते हैं तो यहाँ पर ये वैलिडेट कर रहा है यूपीआई आईडी को, और फिर आपके जो फ़ोन पे, गूगल पे जिसका भी आपने यूपीआई डाला है उस पर दोस्तों यहाँ पर रिक्वेस्ट चला जाएगा। हम पे नाउ के ऊपर क्लिक करते हैं तो उसके ऊपर रिक्वेस्ट चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा दिक्कत हो गया है, ठीक है, इसलिए दिक्कत दिखा रहा है। तो यहाँ पर देखिए आप जो इस प्रकार से पेमेंट करेंगे, बाकी आपका जो फॉर्म है जो पूरा यहाँ पर सक्सेसफुली भरा जा चुका है। बस इतना ही आपको करना रहेगा, पेमेंट करना है और आपका फॉर्म का प्रिंट आउट आपको गूगल ड्राइव पर सेव कर लेना है। बाकी देखिए इस इस भर्ती के बारे में कोई भी डाउट हो रहा है, फॉर्म भरते टाइम कोई दिक्कत हो रही है, कमेंट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।